सो हेलो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आप सबको हमारी तरफ से ईद मुबारक। तो आज का जो है मैं अपना पूरा फूड व्लॉग आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो मेरे फूड व्लॉग में जो फर्स्ट रेसिपी है वो है शीरखुरमे की। आप देख सकते हैं माशाल्लाह कितना अच्छा टेक्सचर है इसका। तो मैं चलिए इस रेसिपी की शुरुआत करते हैं। तो इंग्रेडिएंट्स मैं आप सबके साथ बता देती हूँ आपको। तो ये मैंने ले लिए हैं मिक्स ड्राई फ्रूट्स। आप जो भी ड्राई फ्रूट्स खाना पसंद करते हैं आप वो ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर लिया है मनुका, काजू, बादाम, पिस्ता और ये है चारोली। ठीक है, तो ये यहाँ पर मैंने टू टेबलस्पून दूध निकाल लिया था, एक बाउल में निकाल लिया आप। ये कस्टर्ड पाउडर, असली घी और ये ली है मैंने शुगर। शुगर मेरी हाफ़ कप है। और यहाँ पर मैंने दूध पहले से ही बॉईल कर लिया था। ये पूरा एक लीटर दूध है। तो चलो रेसिपी की शुरुआत करते हैं। तो ये मैंने ले लिया है एक पतीला, आप ऐसे कोई भी एक पतीला ले ले। तो इसमें मैंने ऐड किया है डेढ़ बड़ा चम्मच घी। घी मैंने असली घी लिया है, आप जो भी घर में आपके यूज़ करते हैं वो चीज़ आप यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारे मिक्स ड्राई फ्रूट्स। तो ड्राई फ्रूट्स को जो है हमने इसमें फ्राई कर लेना है। फ्राई हमने करना है, लेकिन बहुत ज़्यादा हम ब्राउन नहीं करेंगे इसे, वरना जो है इसका जो एक टेस्ट है वो अलग हो जाता है, चेंज हो जाता है। तो जो देख रहे हैं आप मनुके हमने इसमें ऐड किए हैं ना, तो मनुके जैसे ही हमारे फूल जाएंगे हमें समझ जाना है कि हमारे ड्राई फ्रूट्स अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं। तो ये मैं ऐसे इस तरह से इसे फ्राई कर रही हूँ। मैंने गैस का फ्लेम एकदम मीडियम रखा है, ज़्यादा हाई फ्लेम नहीं रखना है आपको, वरना ये जल जाएंगे। देखिए इस तरह से मनुके जो है वो ऐसे फूलते हैं। एक पाँच मिनट और हम इसे फ्राई करेंगे। देखिए, और हाँ बस ये रेडी है। देख सकते हैं आप मनुके हमारे अच्छी तरह से फूल चुके हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे दूध। दूध जो हमने एक लीटर पहले बॉईल कर लिया था वो हम इसमें ऐड कर देंगे इस तरह से। और बस अब हमें इसे पकाना है। इस तरह से चलाते हुए हम इसे पकाते रहेंगे। और जब तक ये पकता है, साइड में मैंने जो टू टेबलस्पून दूध ले लिया था उसमें मैं ऐड करूँगी वन टेबलस्पून कस्टर्ड पाउडर और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर कर एक घोल बना लेंगे। लम्स नहीं होने चाहिए इसमें बिल्कुल भी। तो जैसे ही हमारे दूध को अभी आप देख सकते हैं बॉईल आ गया है, तो अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ कप शुगर। शुगर मैंने इसमें ऐड कर दी।
अब हम इसे भी पकाएंगे, जैसे इसमें और एक बार बॉईल आ जाए, फिर उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे कस्टर्ड पाउडर। ये देखिए बॉईल आ गया। अब मैंने जो कस्टर्ड पाउडर का घोल बना लिया था, देख सकते हैं आप, इसमें कोई भी लम्ब नहीं है। बस ऐसे ही हमें रेडी करना है और अब हम ये घोल इसमें ऐड कर देंगे। इससे क्या होता है, जो इसका टेक्सचर है वो काफ़ी क्रीमी और बहुत अच्छा आता है और टेस्ट भी बहुत एडवांस हो जाता है। और लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे सेवई। सेवई आप कोई भी ऐड कर सकते हैं, जो भी आप घर में यूज़ करते हैं। और बस अब हम इसे और एक बॉयल आने तक हमें इसे पकाना है और हमारा शीरकुरमा हो गया रेडी। ये बहुत बेहतरीन बनकर रेडी होता है, टेस्ट भी इसका माशाल्लाह काफ़ी अच्छा आता है। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। बस अब पाँच मिनट पकाने के बाद हम इसमें जो हमारा लास्ट इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे वो है मेरा ये मिठाई मेट, जो अमूल का मिठाई मेट आता है ना, वो वाला। देखिए ये ये ऐड करने के बाद आपको खवा वगैरह कोई भी चीज़ की ज़रूरत नहीं होती है। ये बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है हमारे शीरखुरमे को। तो ये हम इसमें चार बड़े चम्मच ऐड करेंगे। फोर टेबल स्पून मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। बस इसे अच्छी तरह से आप मिक्स कर लीजिए और हमारा शीरकुरमा रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर, इसका कलर और टेस्ट भी माशाल्लाह इसका बहुत अच्छा था। तो shirkhurma तो हमारा हो गया रेडी। अब हमारी जो नेक्स्ट रेसिपी होने वाली है हमारे फूड व्लॉग में, वो होंगी मटन मसाला करी। तो आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर और इसका कलर, इसका टेस्ट तो मैं बता ही नहीं सकती आपको, इतना टेस्टी था। आप इसे पराठे वगैरह कोई भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। मैंने तो पराठे ही बनाए थे। तो चलिए इस रेसिपी की शुरुआत करते हैं। तो यहाँ मैंने ले लिया है दो बड़े टमाटर। टमाटर को मैंने ऐसे छोटे छोटे बारीक काट लिया है। गरम मसाले में बताती हूँ आपको मैंने क्या लिया है। ये स्टार फूल, काली मिरी, ग्रीन इलायची, दालचीनी और एक बड़ी इलायची। ये मैंने प्याज को एकदम स्लाइस कर लिया था बारीक बारीक। और ये है बिरिस्ता। बिरिस्ता मैंने लिया है हाफ कप। तो टमाटर और बिरिस्ता जो है इसका हम पेस्ट कर लेंगे।
और यहाँ मैंने ले लिया है वन के जी मटन। तो हम इस रेसिपी को जो है वो कुकर में बनाएंगे ताकि ये रेसिपी जल्दी से जल्दी बन जाए, क्विक हो मतलब हमारा प्रोसेस, ठीक है। तो ये मैंने कुकर ले लिया है, इसे मैंने गर्म कर लिया। अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारा ऑयल। तो अब हम ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच ऑयल। ये देखिए, तो ये ऑयल हमने इसमें ऐड कर दिया है। अब हम ऑयल को अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हो जाए, इसमें हम ऐड करेंगे हमारे गरम मसाले जो मैंने ले लिए थे। मैंने आपको पहले ही बता दिया ये सारे गरम मसाले, ये हम इसमें ऐड कर देंगे। फ्लेम मैंने मीडियम कर दी है। गरम मसालों को हम अच्छी तरह से इसमें फ्राई होने देंगे पहले, ताकि जो गरम मसाले का जो एक फ्लेवर है वो अच्छी तरह से इन्हेंस होकर आए। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ी प्याज जो मैंने स्लाइस कर कर रख ली थी, ये मैंने इसमें ऐड कर दी। इसे अब हम अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। और ये देखिए, प्याज मेरी अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी मेरा अदरक लहसुन का पेस्ट। वन टेबलस्पून मैंने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया है। इसे भी हम अच्छी तरह से भूनते हुए पका लेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट हमारा अच्छी तरह से फ्राई हो गया है, काफ़ी अच्छी खुशबू भी आ रही है इसकी। अब मैं इसमें ऐड करूँगी हमारा मटन। ये हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे भी हम फ्राई करते हुए पका लेंगे। और ये आप देख सकते हैं धीरे धीरे ये अपना कलर चेंज कर रहा है। जब तक इसका कलर अच्छी तरह से चेंज ना हो जाए तब तक हम इसे ऐसे ही भूनते रहेंगे। तो ये आप देख सकते हैं इसका कलर अच्छी तरह से चेंज हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारे मसाले। मसाले मैं आपको बता देती हूँ मैंने कौन सी चीज़ें ली है इसमें। ये मैंने लिया है टू टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे हमारे ग्रेवी को कलर अच्छा आएगा। ये मेरा होममेड लाल मसाला है। टू टेबलस्पून धनिया पाउडर और ये है मेरा होममेड गरम मसाला पाउडर। अगर आपको ये गरम मसाले की रेसिपी चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, मैं इंशाल्लाह पूरी कोशिश करूँगी कि मैं आपके साथ ये रेसिपी शेयर कर सकूँ। तो ये सारे मसाले मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं और हम ऐड करने के बाद इसे अच्छी तरह से भूनते हुए पका लेंगे।
और पाँच मिनट बाद अब मैं ये फ्लेम हाई कर रही हूँ और हाई फ्लेम पे हमें इसे भून, याद रखिए जितना आप इस मसालों के साथ जो अपना मटन है उसको भूनेंगे, उतना ही आपका टेस्ट और अच्छा आएगा। तो भूनने में प्लीज़ आप ज़्यादा से ज़्यादा टाइम दीजिए। और ये देखिए 10 से 15 मिनट भूनने के बाद आप देख सकते हैं इसका कलर माशाल्लाह कितना अच्छा आ रहा है। और अब हमने जो पेस्ट बना लिया था टमाटर और हमारा बिरिस्ता का, वो हम इसमें ऐड करेंगे। ये मैंने पेस्ट इसमें ऐड कर दिया है, अब मैं इसे फिर से भूनूँगी। इससे जो है हमारी ग्रेवी को एक अच्छा टेक्सचर आएगा, एक रिचनेस जो होती है ना, वो आएगी। 10 से 15 मिनट बाद अब आप देख सकते हैं हमारी ग्रेवी को कितना अच्छा कलर आया है। मसाले हमारे अच्छी तरह से भून चुके हैं, इसलिए मैंने अब इसमें हाफ़ कप वाटर ऐड किया है और मैं फिर से इसे 10 मिनट के लिए छोड़ दूँगी। 10 मिनट हमारे हो चुके हैं और ये देखिए, बस आप इसका टेक्सचर देखिए और खुशबू तो इतनी लाजवाब आ रही थी, मैं क्या ही बताऊँ आपको। बहुत अच्छी खुशबू, बहुत अच्छा टेक्सचर और टेस्ट भी बहुत अच्छा था इसका। एकदम Quick and Easy recipe है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। बस इसे मैं थोड़ा सा और मिक्स कर लूँगी अच्छी तरह से। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वन ग्लास वाटर। पानी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। पानी ऐड करने के बाद अब हम टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ऐड करेंगे सॉल्ट। मैंने इसमें वन टेबलस्पून सॉल्ट ऐड किया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे लास्ट टाइम, बस, और ये रेडी है। अब मैं इस इसे कुकर का ढक्कन लगाकर तीन सीटी आने तक लो फ्लेम पे, हाँ लो फ्लेम पे तीन सीटी आने तक हम इसे पकाएंगे।
तीन सीटी के बाद आप देख सकते हैं हमारी ग्रेवी जो है वो रेडी हो चुकी है। अब मैं इसे डिश आउट करती हूँ। और ये देखिए, डिश आउट मैंने कर लिया है, गोश्त अच्छी तरह से गल गया, काफ़ी अच्छा टेक्सचर आया है, खुशबू भी माशाल्लाह बहुत अच्छी है और टेस्ट भी बहुत अच्छा है। एकदम Quick and Easy recipe है ये। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए पराठे के साथ या आप इसे राइस के साथ ट्राई कर सकते हैं। और बस ये रेडी हो गई है। तो आज के हमारे फूड व्लॉग की जो लास्ट रेसिपी होने वाली है वो है चिकन बिरयानी। ये एकदम ऑथेंटिक बावर्ची स्टाइल चिकन बिरयानी है। इसका टेस्ट माशाल्लाह काफ़ी अच्छा आता है। तो आइए इस रेसिपी की शुरुआत करते हैं। तो ये मैंने ले लिए है दावत का राइस जो हम बिरयानी के लिए यूज़ करते हैं। ये मैंने एक किलो ले लिया है। तो यहाँ पर मैंने चावल बॉईल करने के लिए पानी रखा है और हम इसमें जो साबुत मसाले ऐड करेंगे वो है दालचीनी, काली इलायची, स्टार फूल, हरी इलायची और मैंने सात से आठ काली मिरी ले ली है। वो हम इसमें ऐड कर देंगे पानी में। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे शाहजीरा। शाहजीरा मैंने वन टीस्पून ऐड किया है। अब उसके बाद मैंने इसमें कोतमीर पुदीना बारीक काट कर इसमें ऐड किया है। सॉल्ट हम इसमें ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। मैंने इसमें थ्री टेबलस्पून सॉल्ट ऐड किया है। और लास्ट में अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ऑयल। ऑयल मैंने इसमें टू टेबलस्पून ऐड किया है। अब पानी को हम अच्छी तरह से बॉईल आने देंगे और तब तक हम साइड में हमारे मसाले की प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो ये है एक किलो चिकन ले लिया था मैंने, पाँच टमाटर, हरी मिर्चें, ये मैंने ले लिया है 500 ग्राम्स बिरिस्ता, कोतंबीर का एक बंच, पुदीने का एक बंच, हाफ कप मैंने दही ले लिया है। अब ये एक किलो चिकन में मैंने ऐड किया है टू टेबलस्पून भर के अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन ज़्यादातर ट्राई कीजिए कि फ़्रेश पिसा हुआ हो तो उससे इसका टेस्ट और भी अच्छा आएगा। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे लेमन। लेमन जूस मैंने इसमें ऐड किया है, पूरा एक लेमन मैंने इसमें ऐड किया है। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं टू टेबलस्पून धनिया पाउडर। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर थ्री टेबलस्पून।
अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे स्पैचुला की हेल्प से। अगर आप हाथ से करते हो तो और भी अच्छी बात है। और ये मैंने ले लिया है कोतंबीर, पुदीना और बिरिस्ता टमाटर। कोतंबीर, पुदीना, बिरिस्ता, टमाटर, इन चारों चीज़ों का हम अच्छी तरह से पेस्ट कर लिए। ये देखिए मैंने ग्राइंडर में टमाटर ले लिए हैं। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ बिरिस्ता। बिरिस्ता ऐड करने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी कोतंबीर और पुदीना और इन सारी चीज़ों का मैं अच्छी तरह से पेस्ट कर लूँगी। अब इन सारी चीज़ों का मैंने अच्छी तरह से पेस्ट कर लिया है और अब हम इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। चिकन के साथ साथ मैंने इसमें ऐड किया है आलू। आलू को मैंने थोड़ा सा फ्राई कर लिया था, वो भी मैंने इसमें ऐड कर लिया है। अब मैं आपको एक ट्रिक बताने जा रही हूँ। ये मैंने ले लिया है हाफ़ कप दही। दही में मैंने ऐड किया है वन टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और ये है थोड़ा सा कलर। इन सारी चीज़ों को मिक्स कर कर जब हम पेस्ट इसमें ऐड करेंगे तो ये हमें एकदम बाहर की तरह हमें कलर देगा। हम स्पेशली जब भी बाहर से बिरयानी ऑर्डर करते हैं तो हम उसका जो कलर होता है वो हमें काफ़ी अट्रैक्ट करता है। और अब हम इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टू टेबलस्पून बिरयानी मसाला। बिरयानी मसाला मेरा होममेड है। अगर आप इसकी रेसिपी जानना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। बिरयानी मसाला ऐड करने के बाद अब हम इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये सारी चीज़ें मेरी अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हाफ कप ऑयल। ये वही ऑयल है जिसमें मैंने हमारा बिरिस्ता फ्राई करके लिया था। इसे भी मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद मैंने इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड किया है सॉल्ट।
अब लास्ट में मैंने इसमें ऐड किया है one and half glass water. पानी ऐड कर कर हमें इसे मिक्स कर लेना है और ये हमारा मसाला हो चुका है रेडी। अब हम दूसरी तरफ चावल देख लेते हैं। और ये देखिए पानी को हमारे अच्छी तरह से बॉईल आ गया है। ये मैंने चावल को एक घंटा पहले भिगो कर रख दिया था। अब मैंने एक तरफ 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पर मसाला पकने के लिए रख दिया है और दूसरी तरफ हम चावलों को 80% कुक कर लेंगे। और ये देखिए ये मसाला हमारा 10 मिनट बाद रेडी हो चुका है। चावल भी हमारे बॉईल हो गए हैं, ये आप देख सकते हैं कितने खिले खिले बनकर रेडी हुए हैं हमारे चावल इस तरह से। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि इसकी लेयरिंग कैसे की जाए। तो ये मसाला जो है इसके ऊपर हम चावल की लेयर लगाएंगे। तो आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप चावल की लेयर लगाओ आपका हाथ काफ़ी हल्का हो। ये मैंने फर्स्ट लेयर लगाने के बाद इसमें हल्का सा ऑरेंज कलर ऐड किया है चावलों के ऊपर और मैं फिर से इस पर वाइट राइस जो है वो फैला रही हूँ। और अब मैं ऊपर से फिर से ये कलर ऐड कर रही हूँ लास्ट लेयर पे। अब हम इसे गार्निश कर लेंगे कोतंबीर, पुदीना और हमारे बिरिस्ता से। ये देखिए इस तरह। और लास्ट में हम इसमें ऊपर से घी ऐड कर देंगे। आप घी ऐड कर सकते हो या तेल, जो भी आपकी पसंद। और ये हमारी बिरयानी को अब हमें बस दम पर लगाना है। ये रेडी है। इसे मैं कोई भी एक पेपर की मदद से आप ऐसे इस तरह से इसे कवर कर सकते हो। मैंने इसे ऐसे कवर कर लिया है पेपर की मदद से। अब हम इस पर एक अच्छा सा ढक्कन लगा देंगे। ध्यान रहे कि जो इसकी एयर है वो बाहर ना निकले। अगर इसकी एयर बाहर निकलेगी तो ध्यान रखे चावल जो है वो अंदर से कच्चे ही रहेंगे। इसलिए मैंने नीचे ऐसे एक जर्मन का तवा लगा दिया है और इसे अच्छी तरह से मैंने कवर कर लिया है। 45 मिनट्स के लिए हम छोड़ देंगे। 45 मिनट्स के बाद आप देख सकते हैं हमारी बिरयानी बनकर रेडी हो गई है। अच्छी तरह से दम लगने के बाद आप देखें कि ये चावल इस तरह से खिले खिले पकते हैं और माशाल्लाह से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसकी। टेस्ट भी इसका बहुत अच्छा था। और ये देखिए मसाला भी इसका अच्छी तरह से कुक हो चुका है। हमारा चिकन भी गल गया है। अब मैं इसे डिश आउट कर लेती हूँ।
और ये मैंने इसे डिश आउट कर लिया। देखिए इसका टेक्सचर, इसका टेस्ट भी बहुत बहुत ही अच्छा था। एकदम क्विक एंड इजी बनने वाली रेसिपी है ये। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। और मिलती हूँ इंशाल्लाह अगले ऐसी ही इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिए। अल्लाह हाफिज़, स्टे कनेक्टेड।